ओम श्री गणेशाय नमः। आज हम बात करेंगे धनुराशि के बारे में। एक जनवरी से चौदह जनवरी तक 2024 भविष्यवाणी धनुराशि की। धनुराशि वालों का समय बहुत अच्छा आया है। भाग्य किस्मत खुल जाएगी धनुराशि वालों की। तो यहाँ वीडियो पूरी देखें, यहाँ विशेष उपाय जरूर करें। उपाय करने से आपके ग्रह मजबूत होते, आपका भाग्य मजबूत होता, आपके रास्ते खुलते हैं। मैं आपको गला सलाह नहीं दूंगा कि आपका भाग्य खुल जाएगा, आप बैठे रहो आपका भाग्य खुल जाएगा, ऐसा नहीं। आपने मेहनत करनी है, मेहनत के साथ आपने उपाय ज़रूर करने हैं। कभी समय ऐसा आता है कि आप पे महादशा या अंतर्दशा पाप ग्रह की चलती है, आप उस समय बहुत मेहनत करते हो परंतु आपको सफलता प्राप्त नहीं होती, क्योंकि कहीं ना कहीं आप पे महादशा पाप ग्रह की चल रही है। तो आपने मेहनत करने साथ में आपने उपाय करने, उपाय करने से आपके ग्रह मजबूत होते हैं, आपके रास्ते खुल जाते, आपकी हर मनोकामना पूरी होती है। चाहे पढ़ाई क्षेत्र हो गया, नौकरी क्षेत्र हो गया या विवाह क्षेत्र में आपके रास्ते खुल जाते हैं। तो सर्वप्रथम बात करते हैं धनु राशि। जिनकी, जिन लोगों की धनु राशि है उनके राशि स्वामी देव गुरु देवगुरु बृहस्पति है। तो आप समझ सकते हो जिन, जिनकी धनु राशि है उनके राशि स्वामी देवगुरु बृहस्पति है। बृहस्पति जो कि साक्षात भगवान विष्णु के स्वरूप है, समस्त देवताओं के गुरु है, तभी देवगुरु बृहस्पति कहा जाता है उन्हें। तो आप समझ सकते हो कि देवताओं के भी गुरु है। तो आपके राशि स्वामी बृहस्पति है, आपके लिए कितना सुंदर है। आप पर ज़्यादा प्रभाव डालेंगे देवगुरु बृहस्पति। तो बात करते हैं एक जनवरी से चौदह जनवरी तक धनु राशि वालों के लिए शुभ क्यों है। तो धनु राशि में साक्षात भगवान सूर्यदेव विराजमान है, यानी कि जो आपके राशि स्वामी है, जो आपके राशि स्वामी देवगुरु बृहस्पति है, बृहस्पति के घर में सूर्य भगवान विराजमान है। आपकी राशि में देव, आपकी राशि में भगवान सूर्य विराजमान है। सूर्यदेव क्या है? प्रत्यक्ष देवता है, प्रकृति के आंख है, प्रकृति में प्रकाश करते हैं, तो आपके जीवन में भी प्रकाश करेंगे, क्योंकि कौन बैठे हैं? भगवान सूर्य बैठे हैं आपकी राशि में, धनु राशि में, जो कि आपके जीवन में प्रकाश ही प्रकाश करेंगे। हर क्षेत्र में होगी आपकी मनोकामना पूरी। सूर्यदेव साक्षात भगवान नारायण है, ठीक है। तो आपने क्या करना है? उपाय भी करने हैं। उपाय इस तरीके से लिखे हैं मैंने, माता पिताजी की सेवा करनी है, आशीर्वाद प्राप्त करना है धनुराशि वालों को।
माता पिताजी गुरु के सम्मान भी है, सबसे बड़े भगवान है और गुरु के सम्मान भी है, ठीक है, सम्मान भी है। दूसरा उपाय मैंने लिखा है, ब्राह्मणों का आदर सम्मान करे, सेवा करे जितना आपसे हो सकता है। ब्राह्मण क्या है? गुरु बृहस्पति के सम्मान है। केले के वृक्ष की पूजा करे। केला क्या है? साक्षात भगवान लक्ष्मी नारायण विराजमान होते हैं केले में। अकेला क्या है? प्रकृति का अंग है, ठीक है। तो वृक्ष में पूजा करने से, धूप दीप प्रज्वलित करने से, जल चढ़ाने से आपका भाग्य तुरंत मजबूत होता है। देव गुरु बृहस्पति आप पर कल्याण करते हैं आपका। आपने सूर्य देव को जल चढ़ाना है तांबे के लोटे से प्रतिदिन, एक तारीख से लेकर चौदह तारीख। वैसे तो आप चढ़ाए, प्रतिदिन चढ़ाए, परंतु विशेष ध्यान दें तो आपके जीवन में सूर्यदेव प्रकाश ही प्रकाश कर देंगे, ठीक है। तो आप पे ज़्यादा प्रभाव डालते हैं देवगुरु बृहस्पति। तो आपने देवगुरु बृहस्पति को कभी भी आपने अपने माता पिता का अपमान नहीं करना है, ब्राह्मणों का अपमान नहीं करना, आपने आपसे जो बड़ा है, आपसे छोटा है, उनको हमेशा आपने आदर सम्मान करना है, चाहे मनुष्य है चाहे जीव जंतु है, आपने हमेशा आदर सम्मान करना, क्योंकि देव गुरु बृहस्पति साक्षात भगवान नारायण है। तो यहाँ वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर।